मेरे साथ मिलकर बोलिए बजरंग बली की जय, जय हनुमान। आज साल का शुरुआती मंगलवार है, आज के दिन चूकना नहीं है, बजरंग बली को प्रसन्न कर लेना है। आज आपको इस साल के सबसे अचूक उपाय बताऊंगी जो बजरंग बली से आपको अच्छा और करीबी लाएंगे, उनको प्रसन्न करेंगे। बजरंग बली पूरे साल आप पर कृपा बरसाएंगे और आज आपको हनुमान जी के दर्शन भी कराए जाएंगे। आज साल का शुरुआती मंगलवार है, आप जानते ही हैं, मैंने आपको बताया था। और आज मैं आपको बजरंग बली से जुड़े पांच महा उपाय बताऊंगी। सबसे पहले मुझे बताइए कि क्या आप दुश्मन की साजिश से, उसकी कॉन्स्पिरेसी से बचना चाहते हैं? तो ट्यूसडे के दिन मंदिर जाकर हनुमान जी के बाएं पैर और बाएं कंधे का सिंदूर ले आइए, लेफ्ट। हाँ, अब इस सिंदूर को घर या ऑफिस के मेन दरवाजे के बाहर ऊपर की तरफ इससे श्री राम लिखिए। ऐसा करने से आपके घर, आपके ऑफिस पर लगी बुरी नज़र भी उतरेगी और कोई भी दुश्मन अपनी कॉन्स्पिरेसी को पूरा नहीं कर पाएगा। नेगेटिव होने से पहले ही वो चीज़ खत्म हो जाएगी। याद रखिएगा, मैं कोई भी उपाय किसी को भी तंग करने के लिए या परेशान करने के लिए या नुकसान करने के लिए नहीं बताती। ये सिर्फ और सिर्फ आपके प्रोटेक्शन के लिए हैं। वैसे तो आपको रोज़ ही बजरंग बली को याद करना चाहिए, लेकिन साल के शुरुआती मंगलवार पर हनुमान जी का नाम ज़रूर ज़रूर लेना चाहिए। इससे आपके और आपके परिवार के कष्ट समाप्त होंगे। अगर आपको पैसा चाहिए तो सिर्फ लक्ष्मी ही नहीं, मंगलवार के दिन बजरंग बली भी आपको मालामाल बना सकते हैं। आपको बस साल में ये दस उपाय ज़रूर करने हैं। वो क्या हैं, आइए जानते हैं। हनुमान चालीसा का पाठ सबसे सरल उपाय है बजरंग बली को प्रसन्न करने का। हर रोज या हर मंगलवार और शनिवार को चालीसा का पाठ करना ही चाहिए। श्री रामचरितमानस के सुंदरकांड का पाठ करने से हनुमान जी बहुत जल्दी पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं। हनुमान जी को हर मंगलवार या शनिवार सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करना चाहिए। सिंदूर बजरंग बली को बहुत प्रिय है और जो भक्त उन्हें सिंदूर अर्पित करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। हर मंगलवार या शनिवार के दिन बजरंग बली को बनारसी पत्ते का बना हुआ पान चढ़ाने से भी हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है। नियमित रूप से हनुमान जी को धूप अगरबत्ती चलाना चाहिए। गेंदे के फूल से बना हुआ हार अर्पित करना चाहिए। हनुमान जी के फोटो घर में किसी पवित्र स्थान पर लगाएं। फोटो ऐसे लगाएं कि जिससे हनुमान जी दक्षिण दिशा की ओर देखते हुए दिखाई दें। हर रोज रात के समय हनुमान जी के सामने तेल का दीपक लगाना चाहिए। इससे बहुत जल्द व्यक्ति का बुरा समय बदल जाता है, धन संबंधित परेशानियां दूर हो जाती हैं।
किसी भी खास मुहूर्त या त्योहार पर, किसी खास तिथि पर हनुमान जी का पूरा श्रृंगार अपनी श्रद्धा से करना चाहिए। जो भक्त रामायण या रामचरितमानस का पाठ करते हैं या इनके दोहे डेली पढ़ते हैं, उन्हें हनुमान जी का विशेष स्नेह प्राप्त होता है। श्री राम के मंत्रों का जाप करने वाले भक्त पर हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं और हमेशा कृपा बनाए रखते हैं। देखिए, हर महीने पूर्णिमा तो आती ही है, लेकिन इस महीने की पूर्णिमा तो बीत गई। अब अगले महीने जो पूर्णिमा आएगी, इस पूर्णिमा पर आपको क्या खास उपाय करने हैं जिससे हनुमान जी प्रसन्न हो, झटपट मुझसे जान लीजिए। पूर्णिमा तिथि पर हनुमान जी को तिल का तेल मिले सिंदूर से चोला चढ़ाने से सारा डर, बाधा, मुसीबतों का अंत हो जाता है। चोला चढ़ाते वक्त सुंदरकांड या हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। पूर्णिमा तिथि पर हनुमान जी को लाल या पीले फूल जैसे कमल, गुलाब, गेंदा, सनफ्लावर चढ़ाने से सारे वैभव और सुख प्राप्त होते हैं। मनचाही मुराद पूरी करने के लिए सिंदूर लगे एक नारियल पर मौली या कलेवा लपेटकर पूर्णिमा की रात हनुमान जी के चरणों में अर्पित करें। नारियल को चढ़ाते समय हनुमान चालीसा की चौपाई का पाठ मन ही मन करें। नासे रोग हरे सब पीड़ा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा। हनुमान जी को घिसे लाल चंदन में केसर मिलाकर लगाने से अशांति और कलह दूर हो जाते हैं। शाम के वक्त हनुमान जी को लाल फूलों के साथ जनेऊ सुपारी अर्पित करें और उनके सामने चमेली के तेल का पांच बातियों का दीपक जलाएं। पूर्णिमा तिथि पर हनुमान जी के साथ श्री राम जानकी की मूर्ति रखकर उपासना करें। साल के शुरुआती मंगलवार पर दूसरा महा उपाय जान लीजिए। क्या आप घर पर कर्जे से बहुत परेशान हैं? सवा किलो उड़द की दाल और 250 ग्राम काले तिल को मिलाकर आटा पीस लें। अब फिर क्या करें, इस आटे को गूंदकर दीपक बना लीजिए। इस आटे का दीपक बनाने के बाद 11 मंगलवार तक बढ़ते हुए क्रम में हनुमान जी को अर्पित करें। जैसे पहले दिन एक दीपक, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन दीपक, इसी तरह 11 दिनों तक 11 दीपक आपको लगाने होंगे। लेकिन ध्यान रहे कि ये दीपक सरसों के तेल में ही लगाए गए हों। जब 11 दिन पूरे हो जाएं तो घटते क्रम में दीपक लगाना शुरू कर दें। 11, 10, 9, 8, ऐसे पैसे और कर्जे की समस्या का अंत होगा। कल आपको मैंने भगवान शिव को प्रसन्न करने वाली जानकारी दी थी, लेकिन आज मैं आपको शिवजी और हनुमान जी के खास उपाय एक साथ बताऊंगी। हनुमान जी भी रुद्र अवतार थे, उनमें शिवजी का अंश है, इसीलिए शिवजी के साथ हनुमान जी को भी प्रसन्न कीजिए। आपको इस साल मंगलवार के जो उपाय करने हैं वो बताने जा रही हूँ, नोट कीजिए। संकट मोचन की कृपा मिल गई तो जीवन में खुशियां ही खुशियां आएंगी। किसी भी मंगलवार को दोपहर में हनुमान जी की पूजा करें और उनके, उनके, उनको जो है चूरमे का भोग लगाइए।
पीपल के 11 पत्तों पर चंदन या कुमकुम से श्री राम लिखें। इसके बाद इन पत्तों की माला बनाकर हनुमान जी को चढ़ाइए। हनुमान जी के सामने ओम रामाय नमः या श्री राम सीताराम मंत्र का जाप करें। हनुमान जी को लाल फूलों के साथ जनेऊ सुपारी भी चढ़ाने चाहिए। गाय के शुद्ध घी से बने पकवान का भोग हनुमान जी को कभी भी लगाया जा सकता है। बजरंग बली को आंकड़े के फूल चढ़ाने से भी काम में आ रही बाधा दूर हो जाती है। चमेली के तेल की पांच बातियों वाला दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं। हनुमान जी की मूर्ति पर लाल चंदन में केसर मिलाकर लगाएं। इससे अशांति और घर के कलेश दूर होते हैं। साल के शुरुआती मंगलवार आपको हनुमान जी के अचूक उपाय बताने जा रही हूँ। ये उपाय कर लीजिएगा, हनुमान जी आपकी किस्मत बदल देंगे। ट्यूसडे के दिन राम मंदिर जरूर जाएं। हनुमान जी के मस्तक पर सिंदूर दाहिने हाथ के अंगूठे से लेकर सीता माता के श्री रूप के चरणों में लगा दें। आपकी मनोकामना पूरी करने के लिए प्रार्थना कीजिए। मंगलवार की सुबह नहाने के बाद बड़ के पेड़ का एक पत्ता तोड़ें। इसे साफ पानी से धो लें। पत्ते को कुछ देर हनुमान जी के सामने रखें। इसके बाद इस पत्ते पर केसर से श्री राम लिखें। पत्ते को अपने पर्स में रख लें। साल भर आपका पर्स पैसों से भरा रहेगा। हनुमान जी की कृपा पाने के लिए मंगलवार के दिन व्रत करके शाम के समय बूंदी का प्रसाद बांटने से भी पैसों की तंगी दूर होती है। अब साल के शुरुआती मंगलवार पर आपको बताते हैं आज के तीसरे महा उपाय के बारे में। क्या खर्च आपकी कमाई से ज्यादा हो रहा है? एक गोमती चक्र एक नारियल पर सिंदूर लगाकर मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में अर्पित कर दीजिए। इससे आपकी कीमती कमाई बेकार में खर्च नहीं होगी। अब मैं आपको आज की सबसे जरूरी जानकारी देने जा रही हूं। साल के शुरुआती मंगलवार बहुत कारगर उपाय बताने जा रही हूं। हनुमान जी के राशि अनुसार उपाय करेंगे, हर सुख मंगल काम होगा आपका और साथ साथ खुशियां आपके जीवन में भर जाएंगी। मेष राशि के लोग मंगलवार के दिन हनुमान जी को जिलेबी चढ़ाएं, थोड़ी सी चढ़ाएं फिर गरीबों में बांटें। वृषभ राशि के लोग हनुमान जी के चित्र की कपूर जलाकर आरती करें। मिथुन राशि के लोग गरीब बच्चों में गेहूं का दान करें। कर्क राशि के लोग हनुमान मंदिर में कलावा बंधवाएं। सिंह राशि के लोग हनुमान जी के मंदिर से मौली घर के मेन दरवाजे पर लाकर बांधें। कन्या राशि के लोग हनुमान मंदिर में पीपल के पत्तों की माला चढ़ाएं। तुला राशि के लोग किसी सुहागन को लाल साड़ी भेंट करें मंगलवार को। वृश्चिक राशि के लोग किसी गरीब को या किसी मांगने वाले को गुड़ का दान करें। धनु राशि के लोग तीन मंगलवार पीपल के नीचे चमेली के तेल का दीपक जलाएं। मकर राशि के लोग पूजा घर में लाल चंदन चढ़ाएं। कुंभ राशि के लोग सात मंगलवार चिड़िया के लिए लाल मसूर रखें। मीन राशि के लोग हनुमान मंदिर में अनार चढ़ाएं।
मंगलवार का दिन है और बजरंग बली के सिंदूर की बात ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। आज साल का शुरुआती मंगलवार है और मैं आपको बजरंग बली के सिंदूर के बारे में बताऊंगी। आपके लिए बहुत काम की इंफॉर्मेशन है। मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें और अपनी मनोकामना कहें। जो भी व्यक्ति हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करता है उसे हनुमान जी बहुत प्रसन्न हो जाते हैं और सारी इच्छाएं पूरी कर देते हैं। मंगलवार को हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लेकर सफेद कागज पर स्वास्तिक बनाएं। उस कागज को मोड़े नहीं, सदा इस कागज को अपने पास रखें। प्रतिदिन इस कागज को प्रणाम करें। नौकरी से संबंधित कोई भी समस्याओं का हल तुरंत होगा। घर के मुख्य द्वार पर सरसों का तेल और सिंदूर का टीका लगाने से कोई भी बुरी नेगेटिव शक्ति आपके घर में प्रवेश नहीं कर सकती। वास्तु दोष समाप्त होते हैं। लक्ष्मी अपनी स्थायी बसेरा बना लेती है उस घर में और शनि के नजर दोष से भी रक्षा होती है। शनि के दोषों से याद आया कि छुटकारा पाने के लिए शनिवार वाले दिन हनुमान जी को चोला अर्पित करें। हनुमान जी के दाएं पैर का टीका लेकर अपने माथे पर लगाएं। चलिए बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या आप अपने आसपास असुरक्षित महसूस करते हैं? मतलब बेसिकली आपके अंदर इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है। अगर आप अपने आसपास, ऑफिस या कहीं भी अपने दुश्मनों से परेशान हैं तो रोज़ बजरंग बाण का पाठ करने से आपको फायदा होगा, क्योंकि हनुमान जी खुद दुश्मनों से आपकी रक्षा करेंगे। चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप की। अगर आपका घर साउथ फेसिंग है और आपको बहुत वहम होता है, अपने घर की एंट्रेंस पे पंचमुखी हनुमान इस तरह से लगाएं कि उनका चेहरा साउथ की तरफ हो। ये साउथ की सारी नेगेटिविटी को रोक लेते हैं और आपके घर में शुभ चीजें वापस आनी शुरू हो जाती हैं। इसीलिए साउथ फेसिंग घर हो। अब आप कहेंगे कैसे होगा घर साउथ फेसिंग? जब हमें घर की फेसिंग देखनी है तो हमें घर के अंदर से देखनी है, बाहर खड़े होके नहीं देखनी है। घर के अंदर सेंटर में खड़े हो जाएं, कंपास हाथ में या फिर आप किसी भी वुडन ऑब्जेक्ट पर, वुडन चेयर पे रख दें और देखिए अगर आपकी एंट्रेंस साउथ की तरफ है तभी ये हनुमान जी लगाएं। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल आपके फ्यूचर की बात। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से, जल्दी से जानिए। मेष राशि के लोग ज्यादा चाय ना पिएं, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 52%। वृषभ राशि के लोग अपने बड़ों से, अपने जानकारों से झगड़ा ना करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका कल 50%। मिथुन राशि के लोग फालतू की चीजें ना खरीदें, ओवर स्पेंडिंग होगी, भाग्य साथ दे रहा है आपका 57%। कर्क राशि के लोग बड़ों को सम्मान दीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। सिंह राशि के लोग गाय को रोटी जरूर खिलाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 60%।
कन्या राशि के लोग शिवजी का नाम लीजिए, सब काम बनेंगे। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70 परसेंट। तुला राशि के लोग गणेश जी को दूरवा चढ़ाइए, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 74 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग गुड़ की गचक खाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। धनु राशि के लोग अपने शोल्डर्स का, कंधों का ध्यान रखिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 67 परसेंट। मकर राशि के लोग खाने के बाद सौंफ जरूर खाइए, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 62 परसेंट। कुंभ राशि के लोग हरी सब्जियां जरूर खाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 65 परसेंट। और मीन राशि के लोग बाहर का पानी बिल्कुल ना पिएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 55 परसेंट। फेसबुक पर मुकेश राज ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। बेसिकली मुकेश संतान पाने के उपाय जानना चाहते हैं। देखिए, वैसे तो आपको अब डॉक्टर्स को दिखाना चाहिए, इतने अच्छे डॉक्टर्स आ गए हैं। अदरवाइज मैं तो पर्सनली ये सलाह देती हूँ कि ऑलरेडी इतनी पॉपुलेशन है हमारे देश की और इतने बच्चे ऑर्फनेज में हैं, एक बच्चे को अडॉप्ट करने से आपकी तमन्ना भी पूरी होगी, कोई अच्छा नेक काम भी होगा और किसी को माँ बाप का प्यार और साथ भी मिलेगा। इस बारे में सोचिए, अपनी इस सोच को बदलने की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी आपने उपाय पूछा है और क्योंकि हनुमान जी की बात हो रही है, हनुमान जी के बाल रूप का चित्र, बाल रूप का चित्र जिसमें वो खेलते हुए हों और उनकी मदर भी हो, यानी कि अंजनी माँ हो, ऐसे चित्र को ईस्ट डायरेक्शन में लगा दीजिए और फिर हनुमान चालीसा का पाठ उसके सामने बैठ के किया करें, या सुंदरकांड का पाठ भी आप कर सकते हैं। ईश्वर ने चाहा आपकी तमन्ना जल्दी पूरी होगी। अब साल के शुरुआती मंगलवार के आखिरी महा उपाय को जान लीजिए। ध्यान से सुनिए, क्या है ये खास सवाल। सवाल ये है कि क्या आपकी कोई बड़ी उम्मीद पूरी नहीं हो रही है जिसे इस साल आप पूरा करना चाहते हैं? तो रोज रात के समय हनुमान जी के सामने तेल का दीपक लगाना चाहिए। दीपक सूर्यास्त के बाद रात के समय लगाना ज्यादा फायदेमंद रहता है। इस उपाय से मिट्टी के दीपक का उपयोग करें। दीपक में रुई की बाती की जगह सरसों का तेल डालें और इसके साथ साथ कलावा डालें। इसके बाद हनुमान जी के मंत्रों का जाप करते हुए दीपक को जला लें। आपकी उम्मीद धीरे धीरे पूरी हो जाएगी। इस साल आपकी शादी होगी, आपकी नौकरी लगेगी, आपको पैसा मिलेगा, लेकिन सवाल ये उठता है कि ये सब कैसे होगा? ये होगा कुछ संकेतों से जो इस साल आपको दिखेंगे। इस सस्पेंस से पर्दा आज नहीं उठेगा, कल उठेगा। ये बात कल करेंगे। अभी चलती हूँ, ख्याल रखिए। Bye bye, take care.